नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ba परीक्षा में कितना नंबर आने पे पास होते हैं, कितना नंबर आने पे फेल होते हैं और कितना नंबर आने पे बैक लगता है। पूरा डिटेल में इस वीडियो के अंदर हम लोग जानेंगे। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लोग ये जानेंगे कि ba परीक्षा में अगर पास होना है तो ba परीक्षा में पास होने के लिए कितना नंबर लाना होगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि अगर आप ba परीक्षा में पास होना चाहते हैं तो ba परीक्षा में पास होने के लिए आपको सौ परसेंट में से छत्तीस परसेंट नंबर लाना होगा। यानी कि अगर आपका सौ नंबर का पेपर होता है तो आपको सौ में से छत्तीस नंबर लाना होगा। अगर आपका पचहत्तर नंबर का पेपर होता है तो आपको पचहत्तर में सत्ताईस नंबर लाना होगा। अगर आपका पचास नंबर का पेपर होता है तो आपको पचास में से अठारह नंबर लाना होगा। यानी कि आपका पेपर चाहे सौ नंबर का हो, चाहे पचहत्तर नंबर का हो, चाहे पचास नंबर का हो, अगर आपको ba परीक्षा में पास होना है तो ba परीक्षा में पास होने के लिए आपको सौ परसेंट में से छत्तीस परसेंट नंबर लाना होगा। दोस्तों ये तो हम लोगों ने जान लिया कि ba परीक्षा में पास होने के लिए कितना नंबर लाना होगा। आगे दोस्तों हम लोग रिजल्ट के माध्यम से जानेंगे कि ba परीक्षा में किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पे पास होते हैं, किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पे फेल होते हैं और किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पे बैक लगता है। सब कुछ हम लोग रिजल्ट के माध्यम से जानेंगे। तो आइए बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं और रिजल्ट के माध्यम से जानते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने पहला रिजल्ट आया है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर हुआ है, हिस्ट्री, सोशोलॉजी और हिंदी लिटरेचर। यहाँ पर दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में आपका सौ सौ नंबर का पेपर हुआ है। यहाँ पर दोस्तों हिस्ट्री की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से बासठ नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से साठ नंबर आया है। यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है। क्योंकि दोस्तों मैंने आपको पहले बता दिया कि अगर आपका सौ नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए सौ में से छत्तीस नंबर लाना होगा, जबकि दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर में बासठ नंबर आया है, सेकेंड सेमेस्टर में साठ नंबर आया है। यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में छत्तीस नंबर से ऊपर आया है, इसलिए दोस्तों हिस्ट्री के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है। अब दोस्तों सोशोलॉजी की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से अंठावन नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में भी आपका सौ में से अंठावन नंबर ही आया है। यानी कि सोशोलॉजी के अंदर भी आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर आया है। अब दोस्तों हिंदी लिटरेचर की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि हिंदी लिटरेचर के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से बाईस नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से चौदह नंबर आया है। यानी कि हिंदी लिटरेचर के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, क्योंकि दोस्तों दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से कम आया है। अब दोस्तों फाइनल रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पार्ट वन में दो सौ सैंतीस है, पार्ट टू में दो सौ चौहत्तर है, पार्ट थ्री में दो सौ चौहत्तर है। और यहाँ पर दोस्तों ग्रांड टोटल की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि सात सौ पचासी है। और यहाँ पर दोस्तों रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि सप्लीमेंट्री दिखा रहा है, यानी कि यहाँ पे बैक लगा है। अब दोस्तों यहाँ पे बैक क्यों लगा है ध्यान समझिए। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दोस्तों हिस्ट्री के अंदर इसका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है और सोशोलॉजी के अंदर भी इसका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है। यानी कि इसका दो सब्जेक्ट के अंदर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, कोई दिक्कत नहीं है।
लेकिन हिंदी लिटरेचर के अंदर देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों हिंदी लिटरेचर के अंदर इसका फर्स्ट सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है। तो यहाँ पर दोस्तों इसका हिंदी लिटरेचर के अंदर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर ना आने की वजह से यहाँ पर दोस्तों इसका बैक लगा है। तो इस बात को याद रखिएगा दोस्तों कि अगर आपका किसी दो सब्जेक्ट में दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आता है और किसी एक सब्जेक्ट के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आता है तो उस कंडीशन में दोस्तों आपका बैक लग जाएगा। अब दोस्तों हम लोग आगे बढ़ते हैं और दूसरे रिजल्ट को देखते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने दूसरा रिजल्ट आया है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर हुआ है, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और सोशोलॉजी। यहाँ पर दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में आपका सौ सौ नंबर का पेपर हुआ है। यहाँ पर दोस्तों हिस्ट्री की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से बावन नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से चौवालीस नंबर आया है। यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, क्योंकि दोस्तों मैंने आपको पहले बता दिया कि अगर आपका सौ नंबर का पेपर होता है तब आपको पास होने के लिए सौ में से छत्तीस नंबर लाना होगा, जबकि दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर में बावन नंबर आया है, सेकंड सेमेस्टर में चौवालीस नंबर आया है। यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में छत्तीस नंबर से ऊपर आया है, इसलिए दोस्तों हिस्ट्री के अंदर आपका पासिंग नंबर आया है। अब दोस्तों पॉलिटिकल साइंस की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से बावन नंबर आया है और सेकंड सेमेस्टर में भी सौ में से बावन नंबर ही आया है। यानी कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर आया है। अब दोस्तों सोशोलॉजी की बात की है तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से बावन नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से बारह नंबर आया है। यानी कि सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में तो पासिंग नंबर आया है, लेकिन सेकेंड सेमेस्टर में आपका पासिंग नंबर नहीं आया है, क्योंकि दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर आया है, जबकि सेकेंड सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से कम आया है। इसलिए दोस्तों सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, लेकिन सेकेंड सेमेस्टर में आपका पासिंग नंबर नहीं आया है। अब दोस्तों फाइनल की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पार्ट वन में दो सौ सतासी है, पार्ट टू में दो सौ अस्सी है, पार्ट थ्री में दो सौ चौंसठ है। और यहाँ पर दोस्तों ग्रांड टोटल की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आठ सौ इकतीस है। और यहाँ पर दोस्तों रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि सप्लीमेंट्री दिखा रहा है, यानी कि यहाँ पे बैक लगा है। अब दोस्तों यहाँ पे बैक क्यों लगा है ध्यान समझिए। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दोस्तों हिस्ट्री के अंदर इसका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है और पॉलिटिकल साइंस के अंदर भी इसका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, यानी कि इसका दो सब्जेक्ट के अंदर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, कोई दिक्कत नहीं है। और सोशोलॉजी की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों सोशोलॉजी के अंदर आप देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों सोशोलॉजी के अंदर इसका फर्स्ट सेमेस्टर में तो पासिंग नंबर आया है, लेकिन सेकंड सेमेस्टर में इसका पासिंग नंबर नहीं आया है। तो यहाँ पर दोस्तों सोशोलॉजी के अंदर इसका सेकंड सेमेस्टर में पासिंग नंबर ना आने की वजह से यहाँ पर दोस्तों सेकंड सेमेस्टर में इसका बैक लगा है। तो इस बात को याद रखिएगा दोस्तों कि अगर आपका किसी दो सब्जेक्ट में दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आता है और किसी एक सब्जेक्ट में अगर आपका किसी भी सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आता है तो उस कंडीशन में दोस्तों आपका बैक लग जाएगा। अब दोस्तों हम लोग तीसरे रिजल्ट को देखते हैं और तीसरे रिजल्ट के बाद हम समझते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने तीसरा रिजल्ट आया है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर हुआ है, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। यहाँ पर दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में आपका सौ सौ नंबर का पेपर हुआ है। यहाँ पर दोस्तों हिस्ट्री की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से चौवन नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से पचास नंबर आया है। यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, क्योंकि दोस्तों मैंने आपको पहले बता दिया कि अगर आपका सौ नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए सौ में से छत्तीस नंबर लाना होगा, जबकि दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर में चौवन नंबर आया है, सेकंड सेमेस्टर में पचास नंबर आया है, यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर आया है। अब दोस्तों पॉलिटिकल साइंस की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से बीस नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से चालीस नंबर आया है, यानी कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, जबकि सेकेंड सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, क्योंकि दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर आपका छत्तीस नंबर से कम है, इसलिए दोस्तों पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, जबकि सेकेंड सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर है, इसलिए दोस्तों पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका सेकेंड सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है। अब दोस्तों पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से अंठावन नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से चौंसठ नंबर आया है, यानी कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर आया है। अब दोस्तों फाइनल रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पार्ट वन में दो सौ चौरानवे है, पार्ट टू में दो सौ छियानवे है, पार्ट थ्री में दो सौ छियासी है और यहाँ पर दोस्तों ग्रांड टोटल की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आठ सौ छिहत्तर है और यहाँ पर दोस्तों रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि सप्लीमेंट्री दिखा रहा है, यानी कि यहाँ पे बाइक लगा है। अब दोस्तों यहाँ पे बाइक क्यों लगा है ध्यान समझिए। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दोस्तों हिस्ट्री के अंदर इसका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर भी इसका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, यानी कि इसका दो सब्जेक्ट के अंदर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन पॉलिटिकल साइंस के अंदर देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों पॉलिटिकल साइंस के अंदर इसका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, तो यहाँ पर दोस्तों पॉलिटिकल साइंस के अंदर इसका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर ना आने की वजह से यहाँ पर दोस्तों पॉलिटिकल साइंस के अंदर इसका फर्स्ट सेमेस्टर में बैक लगा है, यानी कि यहाँ पे सप्लीमेंट्री लगा है। तो इस बात को याद रखिएगा दोस्तों कि अगर आपका किसी दो सब्जेक्ट पर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आता है और किसी एक सब्जेक्ट में अगर आपका किसी भी सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आता है तो उस कंडीशन में दोस्तों आपका बैक लग जाएगा। दोस्तों अगर आपको BA एग्जाम में पास होना है तो आपको बस एक बात याद रखना होगा कि अगर आपका सौ नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए सौ में से छत्तीस नंबर लाना होगा। अगर आपका पचहत्तर नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए पचहत्तर में सत्ताईस नंबर लाना होगा। और अगर आपका पचास नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए पचास में से अठारह नंबर लाना होगा। अगर आप इस बात को याद रखेंगे तो BA एग्जाम में कभी फेल नहीं होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो को मैं यहीं पर स्किप करता हूँ, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।